Hi friends, welcome to Ruby's Crafty Kitchen. Friends, आज जो रेसिपी लेके आई हूँ ये एक सब्जी की रेसिपी है और ये वो सब्जी है जिसे देखकर मैक्सिमम लोगों का मुंह बन जाता है। बच्चे तो बच्चे, बहुत से बड़े लोगों को बैंगन बिल्कुल पसंद नहीं आता है, लेकिन इस तरीके से बनाएंगे तो पहली नज़र में तो वो बिल्कुल खाने से मना ही नहीं करेंगे और खाने के बाद वो गारंटी है कि पसंद भी करने लगेंगे। तो चलिए बनाते हैं आज ये बड़े वाले baingan ki sabji कुछ अलग तरीके से। तो इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने लिया है कढ़ाई, उसमें डाला है सरसों का तेल और ये मैंने आलू को ना छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, छोटे-छोटे क्यूब्स कट करे हैं और इसमें नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल के हम इसे कुक कर लेंगे, यानी कि पका लेंगे। और जब तक ये पक रहा है, अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और कोई आपको क्वेश्चन है, कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो देखिए बातों बातों में आलू अच्छे से पक गए हैं और आगे हमें क्या करना है, अब चलते हैं ये आगे बैगन को, जो ये बड़े साइज़ के मीडियम साइज़ के बैगन है, इसे हमें दो पीस में कट करना है। तो ये बीच से मैं कट कर देती हूँ और मैं डंठल नहीं निकालूंगी, आप चाहे तो इसकी डंडी भी निकाल सकते हैं, लेकिन लुक वाइज देखने में अच्छा लगता है और हमें तो जरा ये मैंने सब्जी में अच्छा है चूस, तो मैं तो चूस के ही खा लेती हूँ, अच्छा लगता है। अगर आप नहीं पसंद करते हैं तो कट करके निकाल भी सकते हैं। अब ये नाइफ से ना मैंने ये देखिए बीच बीच से कट कर दिया है ऐसे ऐसे करके, और फिर लंबाई में भी कट करके और चक्कू से या चम्मच से ना इसके जितना भी गूदा है वो सारा हम निकाल देंगे। और आपको पता है बैंगन बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत ही आसानी से निकल जाता है ये इस तरीके से। और पतली सी एक लेयर सिर्फ मैंने नीचे की रहने दी है, अब बाकी सारा मैंने अंदर का सामान <laughs> निकाल लिया है और उसके अंदर हल्दी और नमक लगा के चार अच्छे से फैला देंगे, माने चारों तरफ अच्छे से कोट कर देंगे। और ये काम आलू चल, तल लेंगे ना, क्योंकि बैंगन काला पड़ जाता है, उसके बाद ही तुरंत करेंगे इसको, या नहीं तो इस तरीके से हल्दी नमक लगा के और रख देंगे। और जिस कढ़ाई में मैंने आलू को फ्राई किया था ना, इसमें देखिए तेल है, इसी में हमें बैंगन को तलना है। तो नीचे रख दिया है, ऊपर से ये तेल, थोड़ा सा तेल बहुत गर्म है, ये ऊपर से मैंने थोड़ा-थोड़ा इसके अंदर तेल डाल दिया है। और इस तरीके से पलट पलट के, चाहे तो डीप फ्राई करें, लेकिन तेल बहुत वेस्ट होता है, तो ऐसे धीमी आंच पे अंदर अंदर बाहर पलट पलट के ऐसे अच्छे से कर लेंगे, क्योंकि पतली सी लेयर है और बहुत जल्दी ये सॉफ्ट हो जाती है, बहुत जल्दी ये पक जाता है। तो ये देखिए पूरा अच्छे से ये पक गया है और इसे हम रख देंगे साइड में। अंदर से तेल डाल दिया, बाहर से करके उसे तल लिया अच्छे से, बस सिर्फ एक पतली सी ही लेयर बैगन की वो रहती है। अब इस तेल में क्या करेंगे, ये है लगा दिया है जीरे का तड़का और उसके बाद डालेंगे इसमें थोड़े से एक बड़ी इलायची, दो, दो लौंग।
और एक दालचीनी का टुकड़ा, हल्का सा तेज और दो तेज पत्ते भी डाल दिए और इसका तड़का लगा के और इसको अच्छे से सब सेक लेंगे। अब इसके बाद डालेंगे कुछ कलियां लहसुन की, मैं तीन चार बारीक बारीक कटे हुए लहसुन, थोड़ा सा अदरक और दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ, ये भी इसको डाल के और अच्छे से भून लेंगे गुलाबी होने तक, यानी कि पकाने तक अच्छे से इसे पका लेंगे। अब इसमें मैंने डाला है दो बारीक बारीक कटा हुआ प्याज और इसे भी अच्छे से पकने तक पका लिया है। अब इसमें डाले हैं बारीक कटे हुए टमाटर। दो बैंगन के लिए मैंने दो बड़े साइज का टमाटर भी लिया है और इसे भी पका लेंगे। अब इसमें मैंने डाला है, ये है लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च कितना तीखा खाते हैं उसके हिसाब से डालेंगे। इसके ऊपर डाला है आधा चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी और इन सबको डाल के और मसालों को इस प्याज टमाटर के साथ अच्छे से भून लेंगे। अब इसके बाद जो हमने बैगन के अंदर से उसका गूदा निकाला था ना बारीक कटा कटा, ये इसमें डाल के और मिला के और ढक ढक के इसे अच्छे से पका लेंगे। बैगन बहुत जल्दी पक जाता है तो मिक्स करेंगे ढक के और इसको पकने तक माने गल जाने तक अच्छे से पका लेंगे। अब ऊपर से मैंने नमक डाला है इसमें स्वाद के अनुसार। अब ये नमक डाल दिए तो बहुत जल्दी पानी छोड़ के ये बहुत अच्छे से बहुत जल्दी गल जाएगा। तो चलिए ये पकाते हैं, फिर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए बैंगन कितने अच्छे से गल गया है, टमाटर भी गल गया है और पूरा एकदम सॉफ्ट होके क्वांटिटी कितनी कम हो गई है। अब ये हमने आलू फ्राई करके रखा था ना फ्रेंड्स, अब इसमें हम आलू मंगे, क्योंकि आलू तो पका हुआ है और ऊपर से ये हरे प्याज की पत्तियां हैं, ये भी इसमें डाल देंगे और दो मिनट के लिए इसे भी पका देंगे कि आलू और प्याज भी आपस में मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। बस दो मिनट के लिए ही पकाना है क्योंकि सारी चीज़ें ऑलरेडी पहले से पकी हुई हैं। अब हमने गैस से उतार दिया है और उसी फीलिंग को इस बैगन को जो हमने फ्राई करके रखा था ना बैगन के कवर को, इसी के अंदर अच्छे से भर देंगे और फर्स्ट क्लास ही हमारी झटापट वाली सब्जी रेडी है। तो बताइए कैसी लगी रेसिपी, पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ।